बाईस जनवरी को भारत देश एक इतिहास रचने जा रहा है। यूपी के अयोध्या में श्री राम मंदिर निर्माण पूरा होने के बाद उसका उद्घाटन किया जा रहा है, प्राण प्रतिष्ठा की जा रही है। उसी तर्ज पर जयपुर नगर निगम ग्रेटर है, वो भी लगातार दावे कर रहा है कि वो यादगार बनेगा जो बनेगा, लेकिन जयपुर को भी कहीं ना कहीं उसकी झलक है वो देखने को मिलेगी। हमारे साथ डिप्टी मेयर पुनीत कर्णावत मौजूद हैं, उनसे बात कर लेते हैं, पूरा मामला जानते हैं। सर, लगातार दावे किए जा रहे हैं, अयोध्या की तर्ज पर जयपुर की सजावट की जाएगी, पाँच लाख दियों का, क्या कैसे रहने वाला पूरा महोत्सव?
रामोत्सव तो पूरे भारत के अंदर मनने वाला है, तो जयपुर भी उसमें पीछे नहीं रहेगा। 500 साल का इंतज़ार हमारा ख़त्म हो रहा है, रामलला पधार रहे हैं और अयोध्या में विराजेंगे और पूरी दुनिया के हिंदू इसको बड़ा भारी उत्सव के रूप में मनाएंगे। 20, 21, 22 पूरे भारत में दिवाली होगी, जयपुर में भी दिवाली होगी। और हम जयपुर में जनता के जनसहयोग से व्यापारिक संगठनों, सामाजिक संगठनों, धार्मिक संगठनों, शैक्षणिक संगठनों और भारतीय जनता पार्टी ने भी इसकी कॉल की है, मेरी पार्टी ने भी, तो हम सब मिलकर इसको एक यादगार उत्सव के रूप में मनाने के लिए प्रतिबद्ध हैं और नगर निगम में भी अपनी, नगर निगम भी उसमें अपनी पूरी भूमिका निभाएगा।
लाइटिंग की व्यवस्था की बात कर लें, बात कर लें सुंदरता को दर्शाने की, रंगोली बनाने के दावे किए जा रहे हैं, पाँच लाख दीपक जलाने की बात की जा रही है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दीपावली मनाने का आह्वान किया है, किस प्रकार देखते हैं आप?
आपको ये सब नज़र आएगा धरातल पर, आपको सफाई भी नज़र आएगी, दीपोत्सव भी नज़र आएगा, लोग साज सज्जा भी करेंगे, अपने घरों को भी सजाएंगे। और मैं समझता हूँ कि हमारा योगदान गिलहरी योगदान है। ये जितना बड़ा उत्सव है रामोत्सव और जितनी खुशी है इसको लेकर, वो प्रत्येक व्यक्ति के हृदय से निकलने वाली खुशी है। और आपको एक गरीब के घर पर भी दीपावली जैसी सजावट दिखेगी और बड़े घरों में भी दिखेगी और नगर निगम की जो उसमें योगदान है वो भी आपको नज़र आएगा।
ग्रेटर नगर निगम लगातार प्रयासरत है, किस प्रकार से पहल की जा रही है, आमजन को अवेयर किस प्रकार से किया जा रहा है सफाई व्यवस्था को लेकर?
देखिए, अभी हम भारतीय जनता पार्टी ने जो आह्वान किया उस पर कल हमने जितने महापुरुष हैं उनकी प्रतिमाओं को बहुत भली प्रकार से उनकी साल साग संवार की है, उनको धोया है, उनकी उन पे माल्यार्पण किया है, वहाँ जाकर उनके प्रति अपना आदर व्यक्त किया है। आज धार्मिक स्थानों पर ये रहा है। स्वयं हमारे प्रदेश अध्यक्ष श्री सी पी जोशी जी ने मोती डूंगरी गणेश जी के मंदिर से सुबह इसकी शुरुआत की है। मैं भी वहाँ पर उनके साथ मौजूद रहा हूँ। आज जयपुर में लगभग 300 से ज़्यादा बड़े मंदिरों में इस प्रकार के कार्यक्रम हुए हैं और बहुत सारी संख्या में छोटे मंदिरों में भी इस प्रकार के कार्यक्रम हुए हैं। कल उद्यान में भी हम इस प्रकार के कार्यक्रम करेंगे। बड़े पार्कों, छोटे पार्कों की सबकी सफाई होगी। वहाँ आने जाने वाले लोगों से भी आग्रह करेंगे कि वो भी इस अभियान को एक सतत प्रक्रिया के रूप में ले लें और ये आंदोलन जन आंदोलन बन जाए। इसमें जो कुछ भी हमारी भूमिका हो सकती है उसको निभाने से हम पीछे नहीं हटेंगे।
संगठन को भी साथ दिया जा रहा है, पदाधिकारी को भी साथ दिया जा रहा है, बात करें व्यापारिक मंडलों को भी साथ दिया जा रहा है, अमूमन कितने संगठन हैं जो उनको साथ लेकर ये पूरा प्रोसेस किया जा रहा है?
जयपुर शहर का कोई क्षेत्र ऐसा नहीं है जहाँ की नागरिक समिति से भारतीय जनता पार्टी के जिम्मेदार लोगों ने संपर्क ना किया हो। हमने भी उनसे संपर्क किया है। उसके साथ साथ स्वतः स्फूर्त व्यापारिक संगठन, सामाजिक संगठन भी आगे आकर इस अभियान से जुड़ रहे हैं और आपको इसका बड़ा सुंदर और दूरगामी परिणाम अगले दिनों में स्पष्ट रूप से नजर आएगा। और मेरे को इस इसको लेकर आपको ये कहते हुए संतोष भी है और मेरा विश्वास भी है कि आप निश्चित रूप से जिस प्रकार के जयपुर की कल्पना आप करते हैं वो जयपुर आपको नज़र आना शुरू हो जाएगा।
आने वाले दिनों में प्रधानमंत्री मोदी और गृह मंत्री भी पहुंच रहे हैं, डीजी आईजीपी की बैठक है, उनको लेकर क्या तैयारी है विशेष नगर निगम द्वारा?
स्वयं प्रधानमंत्री जी और गृह मंत्री जी का आगमन जयपुर में हो रहा है। पाँच तारीख, छः तारीख, सात तारीख, तीनों दिन वो हमारे बीच में रहने वाले हैं, तो उसके लिए भी एक विशेष आनंद का अनुभव है। और न सिर्फ उनके आगमन वरन जो प्रधानमंत्री जी का आग्रह है स्वच्छता को लेकर और जिसकी बात उन्होंने भारत के लाल किले से प्राचीर, लाल किले की प्राचीर से की थी, और उसको भी हम पूरी तरीके से ध्यान में रखते हुए प्रतिबद्ध हैं काम करने में। जब प्रधानमंत्री जी जयपुर आएंगे तो उन्हें एक स्वच्छ जयपुर का दर्शन हो और जयपुर के वासियों की भी प्रतिबद्धता स्वच्छ जयपुर के लिए बन जाए, यही हमारा आग्रह भी है, यही हमारा प्रयास भी है।
एक कुछ विशेष संदेश आमजन के लिए बाईस जनवरी के दिन को महत्वपूर्ण और यादगार बनाने के लिए।
बाईस जनवरी हम सबके जीवन में एक विशेष दिन बन जाने वाला है, एक विशेष दिन रहने वाला है। ये 500 साल के बाद इस प्रकार का एक महत्वपूर्ण घटनाक्रम होगा जो भारत को सदियों तक एक अलग दिशा और अलग प्रेरणा देता रहेगा। और मैं समझता हूँ कि प्रत्येक नागरिक को इसमें आगे आकर उल्लास के साथ इसको मनाना चाहिए। इसमें सामूहिकता का भाव जागृत होगा, सामूहिक शक्ति जागृत होएगी भारत की, और वो जो सामूहिक शक्ति होगी वो भारत को विश्व गुरु और विश्व के सबसे अग्रणी राष्ट्र बनाने के लिए सबसे महत्वपूर्ण कारक बनेगी।
तो ये थे हमारे साथ डिप्टी मेयर ग्रेटर नगर निगम पुनीत कर्णावट, जिन्होंने साफ कह दिया है कि लगातार जो दावे किए जा रहे हैं वो धरातल पर उतारेंगे। अयोध्या की तर्ज पर जयपुर को भी सजाया जाएगा, दुल्हन की तरह सजाया जाएगा। प्रधानमंत्री मोदी जो आ रहे हैं पाँच से सात तारीख के जनवरी की उनको बैठक प्रेस कॉन्फ्रेंस है I D G I G P की, उनको भी कहीं ना कहीं स्वच्छता का दिखाई जाएगी। यहाँ पे जयपुर की कला कलात्मक जो चीज़ें हैं उनका भी प्रदर्शन कहीं ना कहीं किया जाएगा। तो इस प्रकार ये साफ साफ कहा जा सकता है कि नगर निगम मुस्तैद है और अपने कार्य को धरातल पर लाने के लिए तैयार है। कैमरा पर्सन रमाकांत व्यास के साथ संदीप अग्रवाल, the Nagari media, जयपुर।